हेलो एंड welcome moms, आप देख रही हैं Motherhood Mantra और मैं हूं आपकी दोस्त सोनम। बच्चों का वज़न कैसे बढ़ाएं और क्या-क्या खिलाएं, कितना होना चाहिए बच्चों का वज़न और बच्चों का वज़न बढ़ना क्यों ज़रूरी है, आज हम इस बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हर एक माँ का एक सबसे पहला कंसर्न यही होता है कि उसका बच्चा हेल्दी रहे। हेल्दी इन अ वे मोटा ना हो, मतलब हेल्दी हो, अच्छा हो और तंदुरुस्त दिखे। अब वो कैसे होगा? बच्चे का वेट कितना होना चाहिए, आइडियल वेट, कि वो हेल्दी की कैटेगरी में आ सके। तो देखिए, बच्चा जब पैदा होता है तो उसका जो वज़न होता है, चाहे वो दो किलो का पैदा हो या तीन किलो का पैदा हो या ढाई किलो का पैदा हो, उसके बाद बच्चे का जो वज़न होता है तीन महीने के अंदर, मतलब ज़ीरो टू थ्री मंथ्स के अंदर 150 टू 200 ग्राम्स बढ़ता है। यानी कि तीन महीने बाद आप बच्चे का वज़न उसके वज़न से 200 ग्राम तक बढ़ा हुआ देख सकते हैं। इसे हम हेल्दी की कैटेगरी में रखते हैं। वहीं जब बच्चा थ्री टू सिक्स मंथ्स में आ जाता है, तब हर वीक बच्चे का वज़न, यहाँ पर मेरी बात पर गौर कीजिएगा, हर वीक बच्चे का वज़न जो है वो 100 ग्राम बढ़ता है, क्योंकि वो ग्रोथ कर रहा है शारीरिक तौर पर और जो माँ का दूध उसे मिल रहा है उससे भी उसकी ग्रोथ हो रही है। तो हर वीक बच्चे का वज़न जो है वो आइडली 100 ग्राम्स बढ़ना चाहिए। अगर कम भी है तो इतनी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, और अगर ज़्यादा बढ़ रहा है तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, पर ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, ओवरवेट नहीं होना चाहिए। वहीं एक साल तक के बच्चे का वज़न जो है वो तीन गुना तक बढ़ सकता है। आ, मतलब उसके पैदा होने के मुकाबले हम बात कर रहे हैं कि वो तीन गुना तक बढ़ा हुआ होना चाहिए, तो वो एक आइडल वेट की कैटेगरी में आता है। मतलब अगर बच्चा पैदा हुआ है तीन किलो का, तो कम से कम बारह किलो का तो वो होना चाहिए या चौदह किलो तक का तो वो होना चाहिए जब वो एक साल का हो। इतना वेट नॉर्मल है। पैदा होने के तीन गुना तक का वेट एक साल तक की उम्र में उसका होना बहुत ज़रूरी है। तब उस बच्चे को हम हेल्दी कहते हैं कि वो एक तंदुरुस्त और स्वस्थ बच्चा है। अब देखिए, वेट बढ़ना क्यों ज़रूरी है ये भी जानना ज़रूरी है। वेट कैसे बढ़ाएं उस बारे में भी बात करेंगे, पर क्यों बढ़ना ज़रूरी है ये ये जानना ज़रूरी है। देखिए, अगर वेट नहीं बढ़ता तो बच्चा जो है वो कुपोषण यानी कि माल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाता है। उसमें बहुत सारी कमियां आने लगती हैं, शारीरिक तौर पर उसकी जो है वो ग्रोथ नहीं होती, फिजिकल डेवलपमेंट रुक जाता है बच्चे का। उसके साथ साथ बच्चे के वेट से उसके दिमाग का भी कनेक्शन होता है, उसका जो मेंटल ग्रोथ है वो भी नहीं हो पाती, मतलब उसका दिमाग भी विकसित नहीं हो पाता है। उसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन ना मिलना या बच्चे को कोई फिजिकल प्रॉब्लम होना, ये सब चीज़ें भी कंसिडर की जाती हैं। इसके पीछे का रीज़न कुछ भी हो सकता है, पर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि कितना होना चाहिए और क्यों ज़रूरी है। उसके साथ ही बच्चे की जो इम्यूनिटी पर इसका बहुत असर पड़ता है। बच्चा बार बार बीमार पड़ता है, कभी छींक, कभी ज़ुकाम, ये सारी चीज़ें बच्चे को लगातार रहती ही हैं। ये भी एक प्रॉब्लम होती है बच्चे के साथ। अब बात करेंगे बच्चे का वज़न बढ़ाएं कैसे। देखिए, आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं और आप अपने बच्चे को फर्स्ट डे से काउंट कर रही हैं कि वो कितना है, कितना हो गया है, तो ये सारी चीज़ें आपके एक मेजरमेंट टिप्स पर हैं। तो ऐसे में आप बच्चे को दूध पिलाइए, हर दो घंटे में दूध पिलाइए, आधे घंटे में दूध पिलाइए, जैसे बच्चे की डिमांड है वैसे अपनी फीड बच्चे को ज़रूर दें। बच्चे को जितना आप दूध पिलाएंगे उतना आपका मिल्क प्रोडक्शन होगा और बच्चा उतना हेल्दी होगा। उसके साथ साथ आप भी अच्छी डाइट लीजिए, आप हेल्दी डाइट लेंगी तब आपका बच्चा हेल्दी रहेगा। इस बात को बिल्कुल इग्नोर ना करें। बच्चे की डाइट में आप कार्ब्स और फैट ज़रूर इंक्लूड कीजिए, जैसे कि बच्चे को आप दही दे सकती हैं, बच्चे को आप रागी खिलाइए, बच्चे को आप थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट में हल्के फुल्के जैसे चावल का पानी या चावल खिला सकती हैं। बच्चा जैसी ग्रोथ कर रहा है वैसे, चाहे आठ महीने का हो, नौ महीने का हो, एक साल का हो, तो बच्चे को आपको ये सब इंक्लूड करना है। बच्चे की डाइट में आप स्मूदीज़ ऐड कर दीजिए। स्मूदीज़ से बच्चे की जो वो हेल्दी होता है और बच्चे को जो जितने न्यूट्रिशन मिलने होते हैं वो सब मिलते हैं। जैसे कि आप एवोकाडो स्मूदी दे सकती हैं बच्चे को, उसके लिए आप टेस्ट डेवलप भी कर सकती हैं। साथ ही साथ बच्चे को वो सारे न्यूट्रिशन मिलने बहुत ज़रूरी हैं जिससे बच्चे की मानसिक और शारीरिक विकास होना चाहिए, जिसमें आप राजमा, दालें, अनाज सब चीज़ें इंक्लूड कर दीजिए। ये सब चीज़ें बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है। और मैंने कहा कि रागी आप बच्चे को ज़रूर दे सकती हैं। रागी में विटामिन डी भी अच्छा होता है, कैल्शियम भी अच्छा होता है, जो बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और टाइम टाइम पर बच्चे को आप खिलाते रहें, ज़्यादा गैप मत रखिए, बच्चे को प्रॉपर खिलाइए ताकि जितना जैसे बच्चे का खाना डाइजेस्ट होता है, एक्टिविटी करता है, थकता है और भूख लगती है तो आप तुरंत दीजिए। ऐसे मत कीजिए कि आप बच्चे को दूध पे दूध पिलाए जा रही हैं और ऊपर की मील आप नहीं दे रही किसी भी वजह से, ऐसा बिल्कुल ना करें। बच्चे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किसी भी चीज़ का नहीं होना चाहिए। तो ये आज हमने बात की कि बच्चे का वज़न कितना होना चाहिए आइडली और कैसे बढ़ा सकते हैं और क्यों ज़रूरी है, ये हर पेरेंट को जानना ज़रूरी है। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ तो इन्फॉर्मेशन मिली ही होगी। और अगर इस तरह के कोई भी टॉपिक पर आप कंफ्यूज हैं, आ, कोई राय जानना चाहती हैं, तो हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। हमें कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ज़रूर। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।